पहला प्रश्न है कि रोमन साम्राज्य से व्यापारिक संबंध किसने स्थापित किया था। देखिए इस तरह के क्वेश्चंस में दिक्कतें हुई थी और क्वेश्चन में दिक्कतें क्या हुई थी यहाँ पर है कि भारत में बाघ परियोजना उन्नीस सौ तिहत्तर में चालू किया गया था, ठीक है। सर्वप्रथम किस मुस्लिम शासक ने ब्रिटिश के विरुद्ध संघर्ष किया था? कौन सा ऐसा मुस्लिम शासक है जिसने ब्रिटिश के विरुद्ध विरोध किया था? धर्म परिवर्तन के अयोग्यता का प्रावधान को हटाना यह विलियम बेंटिंक के द्वारा नहीं किया गया था। सभी लोग एक बार उत्तर जरूर देख लीजिएगा, क्वेश्चन को इसको मिलाते हुए चलिएगा। जनरल स्टडीज पेपर हुआ था, बुकलेट सीरीज नंबर डी है, बुकलेट सीरीज नंबर डी पर हम बात करने जा रहे हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले प्रश्नों के साथ चलेंगे और पहला प्रश्न क्या कह रहा है और फिर आयोग ने इसका क्या उत्तर माना है उस पर बात करते हुए हम चलेंगे आगे की ओर, ठीक है। <clears throat> चलिए पहला प्रश्न है कि रोमन साम्राज्य से व्यापारिक संबंध किसने स्थापित किया था? चेरा ने, पश्चिमी शक ने, वाकाटक ने, कुषाण ने या ई ऑप्शन में। इसमें आपका क्या उत्तर होगा वो बिल्कुल सही है, लेकिन आपके उत्तर में आयोग ने इसका उत्तर क्या माना है इस पर कोई हम कुछ कटाक्ष या कुछ भी बातें नहीं करें। आयोग ने इसका उत्तर डी माना है, अर्थात कुषाण वंश के बारे में बताया कि व्यापारिक संबंध होगा, ठीक है, डी। दूसरा प्रश्न है कि मुस्लिम शासक जिसका साम्राज्य दारुल इस्लाम का एक भाग माना जाता था ऐसी कौन सी थी? ऑप्शन था रजिया, इल्तुतमिश, नासिरुद्दीन, बलबन या इनमें से कोई नहीं। इस तरह के जो सवाल है इस पर आयोग का जो उत्तर रहा है वो आयोग का उत्तर इस पर कौन सा प्रश्न का उत्तर क्या दिया गया, सीधा हम चलेंगे तो आयोग ने इसे माना है इल्तुतमिश, ठीक है, इसका इल्तुतमिश माना है आयोग ने इसका उत्तर। आगे दूसरे सवालों पर चलते हैं कि फिर इसमें कौन सा प्रश्न को रखा जाए। चलिए तीसरे सवाल पे चलते हैं। तो तीसरा सवाल है कि इनमें से किसने खलीफा की शक्ति का विरोध किया था, ठीक है। तीसरा सवाल किसने किया था, तो इसने आयोग माना है कि अलाउद्दीन, मोहम्मद बिन तुगलक, बलबन कुछ भी नहीं, इसने कहा कि ऑप्शन ई के साथ हम चलेंगे। आयोग का ऑप्शन इसमें ई आया है, ठीक है, आयोग का ऑप्शन ई आया है। देखिए ये छोटा बड़ा हो जा रहा है, मैं एक ही साथ सबको करने की कोशिश करता हूँ, मैं टोटल प्रश्न को पढ़ता चलूंगा। क्वेश्चन नंबर फोर में तुगरिल खां किसके शासनकाल के दौरान विद्रोह किया था? तुगरिल खां किसके शासनकाल के दौरान विद्रोह किया था? तो इसका जो उत्तर आयोग है इसने बलबन को कहा है कि बलबन ने किया था, आयोग के उत्तर के अकॉर्डिंग बलबन ने किया था। सर्वप्रथम किस मुस्लिम शासक ने ब्रिटिश के विरुद्ध संघर्ष किया था? कौन सा ऐसा मुस्लिम शासक है जिसने ब्रिटिश के विरुद्ध विरोध किया था? तो इसमें बोला कि सबसे पहले करने वाले जो व्यक्ति है आयोग के अनुसार औरंगजेब है, शाहजहां, बहादुर शाह जफर, जहांगीर नहीं, औरंगजेब ने सबसे पहले किया था। छठे प्रश्न पे चलते हैं। तो छठा प्रश्न आपको देखने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है प्रश्नों को लेकर, लेकिन मैं आपको कोशिश करूंगा कि जूम करके दिखाऊं। छठा प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा सामाजिक सुधार विलियम बेंटिंक ने प्रारंभ किए हैं, जैसे सती प्रथा का, दास प्रथा का, धर्म परिवर्तन का या ठगों के संगठित का। तो यहाँ पे जो समाज सुधार विलियम बेंटिंक हम सभी लोग जानते हैं, अठारह सौ उनतीस, ये सारी कहानी सब लोग जानते हैं, ठीक है भाई। तो छह नंबर जो क्वेश्चन है इसका उत्तर आयोग ने कहा है कि भाई बी जो है ना ऑप्शन इसका होगा, केवल एक, दो और चार जो होंगे इसके प्रश्न के उत्तर बनेंगे। मतलब एक को माना है, दो को माना है और चार को माना है। बोला कि धर्म परिवर्तन के अयोग्यता का प्रावधान को हटाना यह विलियम बेंटिंक के द्वारा नहीं किया गया था, ठीक है। इस सवाल के बाद चलते हैं अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिए।
अगला सवाल है, किस सिंध विजित का उसका अधिकार किया गया? किसे सिंध विजित कर उस पर अधिकार, सिंध को विजय करके किसने अधिग्रहण किया? सलीमन ने किया था, नेपियर ने किया था, लॉरेंस ने किया था, वेलिंगटन ने किया था। तो आयोग ने इसका उत्तर क्या माना है? सातवें प्रश्न का उत्तर आयोग ने कहा कि भाई नेपियर ने ऐसा किया था, यानी कि सात नंबर का प्रश्न जो है सात किसने किया था, तो नेपियर ने माना था। अगला प्रश्न आपको देखने को मिला, भारत में प्रथम जनगणना किस वर्ष हुई थी? तो ये सभी लोग जानते हैं कि भाई जनगणना जो सबसे पहले हुई थी अठारह सौ बहत्तर में हुई थी। उसके बाद की कहानी का हम जानते हैं, लॉर्ड मैकाले के समय की सारी घटनाएं आपको पता होगा, ठीक है ना। तो अठारह सौ बहत्तर जो होगा इसमें आयोग भी सही है, सभी लोग भी सही होंगे, आप लोग अपना अपना मिला लीजिएगा, ठीक है। बाकी चीज़ों को हम लोग आगे लेके चलते हैं। अगला सवाल आपको देखने को मिल रहा है कि सुखदेव, भगत सिंह और राजगुरु को किस तारीख को फांसी दी गई थी? तो आयोग का भी कहना है और सब अभ्यर्थियों का इसमें भी उत्तर सही है। क्या किसको? तो तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को, यानी कि तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को ये चीज़ें घटित हुई थी। अगली बात करें तो भारत छोड़ो, यानी कि नौ नंबर प्रश्न है अभी, और चलते हैं थोड़ा सा नीचे की ओर। नौ नंबर के बाद दस नंबर का सवाल देखेंगे भाई। दस नंबर का सवाल है कि भारत जो महात्मा गांधी द्वारा 1940 में प्रारंभ किए गए व्यक्तिगत सत्याग्रह, तीसरे सत्याग्रही कौन थे? तीसरा सत्याग्रही का नाम पूछा है तो तीसरा सत्याग्रही कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे, राजेंद्र प्रसाद थे, ब्रह्मदत्त थे, विनोबा भावे थे। तो तीसरा जो सवाल है इसमें तो भाई पहला दूसरा तो सब जानते होंगे, लेकिन तीसरा सवाल जो था ब्रह्मदत्त इसका आंसर होगा। क्या है? ब्रह्मदत्त को माना गया है कि तीसरे सत्याग्रही जो सत्याग्रही जो थे वो ब्रह्मदत्त थे। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान खुफिया रेडियो किसने प्रारंभ किया था? जी हाँ, खुफिया रेडियो के विषय में जब प्रश्न पूछा गया है तो 11 का आंसर उषा मेहता जो थी उन्होंने खुफिया रेडियो का किया था और आयोग ने भी इसका उत्तर खुफिया रेडियो के विषय पे दिया। अगला, मगध शासक बिंबिसार का चिकित्सक कौन था? तो इसको तो सब जानते हैं भाई, चिकित्सक जो विजय सेन, जीवक, मनु, शीलभद्र, ये सब नहीं, जीवक जो थे यहाँ पे चिकित्सक थे। तो आयोग का भी उत्तर बी ही है, यानी कि ट्वेल्व का उत्तर यहाँ पे बी आयोग ने भी दिया है, ठीक है। चलिए थर्टीन का उत्तर देखते हैं कि थर्टीन का उत्तर आयोग ने क्या माना है भाई। थर्टीन में क्वेश्चन है इसमें कि बिहार में तुर्क सत्ता का वास्तविक संस्थापक कौन माना जाता है? बख्तियार खिलजी है, मलिक हमूद है, तो इसका तो आंसर सीधा सब जानते हैं कि बख्तियार खिलजी ही था जिसने आग वगैरह भी लगाया था। ये पूरी कहानी, यानी कि तेरह का आंसर क्या बनेगा? बख्तियार खिलजी। आंसर सही है कि तुर्क सत्ता वाले में। अगला सवाल लेके चलते हैं। <clears throat> चलिए थोड़ा जूम करके आगे बढ़ते चलेंगे। अगला सवाल है आपका कि बिहार के प्रथम भारतीय गवर्नर कौन थे? तो भाई भारतीय गवर्नर जब बिहार के पूछे जाते हैं, ठीक है, तेरह नंबर चौदह नंबर क्वेश्चन पर चलते हैं, तो इसमें आयोग के अनुसार और अपने अनुसार क्या है, डॉक्टर श्री कृष्ण मुख्यमंत्री थे, सभी बात जानते हैं, ब्रज किशोर या बीपी मंडल सरकार नहीं, सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा जो थे वो प्रथम थे, तो आंसर आयोग का भी सही है और सभी अभ्यर्थियों का भी सही होगा। संथाल विद्रोह हम सभी लोग जानते हैं कि सिद्धू कान्हू से रिलेटेड है, संथाल विद्रोह किससे रिलेटेड है? सिद्धू और कान्हू से रिलेटेड है, तो ये भी आंसर बिल्कुल सही है। आयोग का भी उत्तर देख लेते हैं कि हाँ भाई आयोग का भी बिल्कुल आंसर सही है। अगला दिया है कि बिहार का चौरा चौरी जो विद्रोह हुआ था किस वर्ष हुआ था? तो ये सत्रह सत्रह सौ अंठानवे के वर्ष में हुआ था, यानी बी होना चाहिए। तो आयोग का उत्तर थोड़ा सा मैं भी चेक करता चलूंगा क्योंकि हो सकता है मैं बता रहा हूँ कि गलत ना हो, ठीक है। आयोग के अनुसार चलेंगे। क्वेश्चन नंबर क्या है? सोलह का है, बहुत अच्छा, ठीक है। आयोग ने भी इसका उत्तर बी ही माना, बहुत अच्छा है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, तो अगला प्रश्न यहीं पर देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन को लेके, तो किस वर्ष उड़ीसा बिहार से अलग हुआ था? तो सबको पता है कि 1936 को बिहार से अलग हुआ था उड़ीसा और 2000 को झारखंड हुई थी, ये बात सब जानते हैं। और बंग भंग आंदोलन 1905 में हुआ था, उन्नीस सौ वो कहानी बंगाल विभाजन हुआ था 1912 में, 11 में फिर से सम्मिलित की घटना ये सारी हुई थी। तो ये सब बात सही है, ये आयोग का आंसर ये भी सही है। अगली बात पर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो अगला सवाल जो है इसमें, अगला सवाल है प्रथम बौद्ध महासभा कहाँ हुआ था? जब बौद्ध की बात करते हैं तो हम सभी लोग जानते हैं कि भाई बौद्ध की बात सबसे पहले किसने किया था, तो हम जानते हैं आजकल अशोक की बात कहते हैं, कहाँ है कनिष्क के दरबार। तो आजकल आजकल आपको पता ही होगा भैया अजात शत्रु की बात करते हैं, कालाशोक की बात करते हैं, अशोक की बात करते हैं और कनिष्क की बात करते हैं, चार राजाओं की बात कर लिए। तो अजात शत्रु कहाँ था, का था राजगीर का था, अमरावती का, कान्हा का था, पाटलिपुत्र का था, कहाँ का था? तो इसमें आयोग का भी उत्तर सही है और अपना भी उत्तर बिल्कुल ही सही है, यानी कि अठारह का उत्तर क्या होगा भाई? हम सभी लोग जानते हैं कि सर पहला जो बौद्ध सभा का था, ठीक है, इसमें से आप सभी लोग इसका उत्तर जानते होंगे, कोई इसमें दोराय नहीं है कि सर यहाँ पे राजगीर जो था इसका उत्तर था। किस गुप्त शासक ने अपने बड़े भाई की हत्या करके सत्ता प्राप्त की थी? ये प्रश्न थोड़ा सा पेचीदा रहा है आयोग के लिए भी, अपने लिए भी। इसमें से बहुत सारे जो अभ्यर्थी हैं उनको थोड़ी सी इसमें हो सकता है कि 20 का जो 19 की अगर बात करें तो 19 का आयोग ने इसमें कहा चंद्रगुप्त द्वितीय, ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय, जबकि बहुत सारे लोगों ने इसका उत्तर स्कंदगुप्त भी बताया था, लेकिन आयोग का उत्तर है बी, याद रखिए चंद्रगुप्त द्वितीय की बात आयोग ने कहा है। और हम लेके चलते हैं तो एक सवाल और है, वर्धन राजवंश की स्थापना किसने की थी? जी हाँ, वर्धन राजवंश की स्थापना किसने की थी? तो 20 का जो आंसर है सभी लोग जानते हैं कि सर पुष्यभूति होना चाहिए, तो आयोग ने भी इसका आंसर वही दिया है, हाँ जी वही दिया है, कोई दिक्कत नहीं है। पुष्यभूति यानी वर्धन का, राजवर्धन, आदित्यवर्धन, प्रभाकर वर्धन ये सब नहीं थे, ये सब उनके भाई भतीजे ये सब की बात करते हैं, तो पुष्यभूति बिल्कुल आंसर सही है। अगले सवाल पर चलते हैं। अगला सवाल, इस सवाल का जवाब हमारे अकॉर्डिंग, आयोग के अकॉर्डिंग, हम सब अभ्यर्थी हैं तो उस अभ्यर्थी के अकॉर्डिंग तो बिल्कुल सही होगा सर सारगैसो सागर। हम सभी लोग जानते हैं सर शैवाल के कारण सारगैसो सागर है, और वो शैवाल ही है जो भूरी रंग का शैवाल है, जो सारगैसम का नामक है शैवाल, शैवाल का नाम सारगैसम है, और ये उत्तरी महा क्या है, उत्तरी अटलांटिक महासागर में है, ये बात तो सभी लोग जानते हैं, इसमें तो कोई दोराय नहीं है। अब रही बात कि आयोग ने इस पर क्या उत्तर अपना दिया है, तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करते हैं, तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस में भी आयोग ने भी सेम ही आंसर देना चाहिए। देखते हैं भाई कि हाँ सही है, आयोग ने भी बी दिया है। भारत और चीन की बात करते हैं तो भाई भारत चीन रेड क्लिफ तो होगा नहीं, इंदिरा पॉइंट होगा ही नहीं, डूरंड की बात नहीं, बचेगा क्या, तो कहेंगे भैया मैकमोहन की बात है। तो ये तो इतना आसान सा प्रश्न तो गलती नहीं करेगा, लेकिन कुछ कहा नहीं जा सकता कि भाई कुछ कहा नहीं जा सकता कि गलती होगा या नहीं होगा। वो राजस्थान में बहुत वर्षा कम होती है, इसका रीजन तो सीधा है कि हवाएं किसी प्रकार की, इसका आंसर सीधा, और आयोग ने भी सही कहा है कि हवाएं किसी प्रकार की बाधाओं को पार नहीं करती, जिस कारण ठंडा होने का आवश्यक ऊंचाई प्राप्त नहीं होती है। तो बिल्कुल है, अरावली की पहाड़ी है राजस्थान में, तो इस वजह से ये बात कहा, तो आयोग का भी उत्तर इसमें सही है, अपना भी उत्तर सभी अभ्यर्थी का लगभग इसमें सही होगा।
देखिए इस तरह के क्वेश्चंस में दिक्कतें हुई थी और क्वेश्चन में दिक्कतें क्या हुई थी यहाँ पर है कि भारत में बाघ परियोजना उन्नीस सौ तिहत्तर में चालू किया गया था, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 24 में। वर्ष 2022 में राष्ट्रीय जैविकता दिवस मनाया गया जिसकी वस्तु विषय वस्तु थी सभी जीव के लिए एक साझा भविष्य, ये बात भी सही है। बाघ परियोजना बाघों को संरक्षित करने का एक कार्यक्रम है, तो हाँ भाई बाघ को संरक्षित करने का कार्यक्रम तो है ही है, इसमें तो कोई दो राय है ही नहीं, ठीक है ना, बहुत अच्छा। तो इसका आंसर तो क्या होना चाहिए, तो हमारे अनुसार होना चाहिए। तो इसमें कहा गया कि सबका अलग अलग चीज हो, इसमें क्वेश्चन नंबर जो 24 है इसका उत्तर में भाई सी होना चाहिए, सभी चीजें सही है, ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है, तो हमारे अकॉर्डिंग तो सी होना चाहिए। तो आयोग ने भी इसका उत्तर आ, सही है, 24 का आंसर सी दिया है, बहुत अच्छा। 25 की बात करते हैं, करेब किस प्रकार के, भाई करेब जम्मू कश्मीर में होता है और जम्मू कश्मीर में क्या होता है तो केसर होता है, बस ऐसे भी मिट्टी की बात करते हैं, करेब मिट्टी है तो कहाँ पर होगा, तो कहेंगे केसर में होता है, ये बात भी बिल्कुल सही है। अगला सवाल देखते हैं, तो अखबारी कागज के लिए हम लोग सभी जानते हैं कि भाई मध्य प्रदेश का नेपा नगरी अखबारी कागज के लिए भारत में प्रथम कोयला खान कहाँ हुआ था, तो रानीगंज में। ये सब आयोग ने भी आंसर सही दिया, कोई दिक्कत नहीं है। 2011 के जनसंख्या सबसे अनुसूचित जाति, देखो यहाँ प्रश्न जो है ना, यहाँ प्रश्न फंसा है और यहाँ पे आयोग और जो अभ्यर्थी हैं इनने आंदोलन किया था इसी प्रश्नों को लेके। सभी अभ्यर्थी, लगभग अभ्यर्थी ने गोंड मारा होगा, लेकिन इसका आयोग ने उत्तर भील दिया है, याद रखिए आयोग ने उत्तर इसका भील दिया है। एक बार और कंफर्म कर दूं मैं, उनतीस नंबर का उत्तर, जी हाँ आयोग ने उत्तर इसे भील माना है, ठीक है, बी नंबर यानी भील माना है, आयोग का उत्तर भील है। बिहार राज्य की कुल तो आपका सबको पता होगा चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, ये आंसर बी है, बिल्कुल सही है। अगले सवाल को देखिएगा सभी लोग, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार का शोक किस नदी को थी, तो बहुत आसान सा सवाल है कि कोसी नदी, बिल्कुल सही है। बिहार के किस जिले में तेल्हार कुंड जलप्रपात है, भाई तेल्हार कुंड जलप्रपात जो बत्तीस है इसका तो आंसर सभी लोग को पता होगा, यानी कि सर कैमूर में जो है तेल्हार जल कुंड जो है जलप्रपात है। अगला सवाल देखेंगे, अगला सवाल क्या पूछा गया, अगला सवाल है कि एशिया की सबसे बड़ी और ताजा वाली गोखुर झील बिहार के कहाँ, तो बेगूसराय के कांवर झील जो है, बेगूसराय का, जी हाँ बेगूसराय का कांवर झील, इसे बिल्कुल सही है। इसमें थोड़ा सा हुआ था, देखो यहाँ पे वर्ड देखा जाए तो कांवर नहीं कनवार लिख दिया, जबकि ये होता क्या है कांवर झील होता है। इस वजह से बहुत अभ्यर्थी का ये गलती भी हुआ है, उन्होंने कुशेश्वर झील को कहीं ना कुछ ना कुछ अलग अलग मार दिया था, ये भी गलती हुई थी बहुत लोगों का। अगला देखते हैं बिहार की सबसे अधिक सोने का भंडार, अभी हाल में ये करंट का क्वेश्चन है, ये हाल में था और इस तरह के सवाल पूछे भी गए थे, तो अच्छा था सवाल, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तो यहाँ पर हम सभी लोग जानते हैं जमुई में मिला था और आयोग का कहना भी जमुई है। बिहार के किस जिले में सिल्क सिटी, तो ये बात जानते हैं भागलपुर को, आयोग का भी आंसर बिल्कुल भागलपुर सही है, इसमें ये सारे आंसर सही हैं, इसमें गलती नहीं हुई थी। अगला जानते हैं कि भारत की जनगणना 2011 के अनुसार तो महिलाओं की जनगणना कितना है, साक्षरता इक्यावन दशमलव पाँच, क्योंकि 2011 के अनुसार, जी हाँ छत्तीस में यही माना है ना, हाँ जी हाँ सही है, छत्तीस में यही आयोग ने इसका उत्तर माना है। गरजने वाली चालीसा कुछ ऐसा ये कहाँ है, तो दक्षिणी गोलार्ध में है, ये भी आयोग ने सही माना है कि दक्षिणी गोलार्ध में है, चालीस नंबर का ये बिल्कुल सही है।
अब चलिएगा अगले प्रश्नों पर बात करते हैं। भौगोलिक अपरदन चक्र की संकल्पना इनमें से किसने दी थी? तो आयोग का आंसर है डब्ल्यू एम डेविस साहब ने दी थी। ऐसे भी आंसर ये भी सही है, बिल्कुल सही है। पृथ्वी की आंतरिक परत में नीफे होता है, नीफे का मतलब निकेल और फेरस होता है, यानी कि सी आंसर बिल्कुल अड़तीस का आंसर सी है, ठीक है, बहुत अच्छा। <coughs> सभी लोग एक बार उत्तर जरूर देख लीजिएगा, क्वेश्चन को इसको मिलाते हुए चलिएगा। अगला है कि सौरमंडल का प्रधान अधिकारी भाई आकाशीय पिंड कौन है? सौरमंडल का आकाशीय पिंड क्या होता है? सन होता है, ये बिल्कुल आंसर सही है, तो आयोग का भी उत्तर बिल्कुल इसमें सही है। अगला सवाल देखेंगे। अगला सवाल जो प्रश्न पूछा गया है, प्रश्न इसमें पूछा लोकसभा में सामान्यतः कितने बजट होते हैं भाई? तो बजट कितने सत्र होते हैं? तीन, हम ही लोग सब लोग जानते हैं इसमें भाई बजट कितने होगा, जानते हैं ना। साधारण बजट की बात करते हैं, धन वित्त जो है वो हो गया एक संविधान संशोधन बजट, एक जो है तीन प्रकार के जो बजट है, यहाँ पे तीन प्रकार के बजटों का एक समान मतलब एक आपको आंसर दिया गया। स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि अधिकार जो अध्यक्ष हैं उनके बारे में तो ये श्री एम सी सेतलवाद जो है वो आपके प्रथम विधि अध्यक्ष के रूप में आंसर है। हालांकि देख लेते हैं एक बार आयोग ने इसे क्या माना है। बयालीस नंबर का जो उत्तर है इसमें आयोग का उत्तर क्या है? जी हाँ सही है, आयोग ने भी आंसर से ही माना है। यदि एक राज्य का चुनाव लागू किया जाता है तो भारतीय संविधान किस अंश में संशोधन की आवश्यकता होगी? तो इसमें ऑप्शन ई होगा, ठीक है, ऑप्शन ई होगा, तो आयोग ने इसे ऑप्शन ई ही माना है। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल आपसे पूछा गया किस राज्य में पंचायत व्यवस्था नहीं है? तो भाई इनमें से बहुत सारे हैं जिसमें की बात करते हैं नहीं की बात, तो इसमें ऑप्शन ई होगा। क्या होगा? ऑप्शन ई होगा, एक से अधिक है तो इसमें क्या कहेंगे, ऑप्शन ई की बात करेंगे। प्रत्येक राज्य में लोकसभा की सीटों का निर्धारण परिसीमन आयोग द्वारा किया जाता है या परिसीमन आयोग किस वर्ष तक रोक दिया गया है? तो भाई 2026 तक सबको पता है और आंसर इसका क्या होगा, बी होगा, बिल्कुल सही है। प्रत्येक राज्य के सीटों के लिए 2026 तक परिसीमन आयोग कहा गया था, पहले 2002 था, उसके बाद ये बढ़ा है। अगली बात लेके चलिएगा, प्रश्न नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे सर्वोच्च न्यायालय का। यहाँ पर जब सर्वोच्च न्यायालय की बात करते हैं हम लोग तो सर्वोच्च न्यायालय में आप देखेंगे जो मानवाधिकार संरक्षण है, संविधान क्रांति है, सिविल न्यायालय है, संघीय न्यायालय है, तो ये सारी घटनाएं हैं, तो इसका आंसर क्या होगा, ई की ओर चलेंगे। सर्वोच्च न्यायालय एक क्या है, सर्वोच्च न्यायालय ये सभी है, तो यहाँ पर चीजों को एक से अधिक आंसर में लेके चलेंगे। पंचायत की वित्तीय स्थिति को समीक्षा के लिए सरकार प्रत्येक पांच वर्ष पर क्या किसको गठित गठित करती है? तो वित्तीय व्यवस्था से संबंधित जब प्रश्न पूछा गया तो इसमें क्या बनेगा, तो कहेंगे सर वित्तीय है तो वित्त आयोग का यहाँ पे उत्तर होगा डी, ठीक है। सामुदायिक विकास का उद्देश्य क्या है? तो सामुदायिक विकास का उद्देश्य इसमें से मानव का ये हो, पर्यावरण संरक्षण, समरस जीवन, आर्थिक, एक से अधिक है, यानी कि आंसर ई के तरफ चलेंगे, ये आंसर क्या बनेगा, ई होगा। अगला प्रश्न की ओर चलते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलिए। अगला बोला कि 2022 के भारत के सोलहवें राष्ट्रपति में, जी हाँ देख लीजिए यहाँ पे बोला कि 2022 के सोलहवें राष्ट्रपति के चुनाव में कितने सदस्यों ने भाग लिया था, तो टोटल आप मिलाइएगा तो लोकसभा का और राज्यसभा का, तो टोटल उसमें जो है ना क्या कहते हैं हम लोग मनोनीत सदस्य, उसको हटा के तो सात सौ अंठानवे होते हैं। कितने होते हैं, सात सौ अंठानवे, ठीक है, ये संख्या बिल्कुल सही है। उनचास नंबर का उत्तर इसमें आपका जो होगा वो हम कहेंगे कि इसका आंसर डी होगा। एक सेकेंड मिला भी लेते हैं, मिलाते हुए चलेंगे कि कोई दिक्कत ना हो कि आयोग का उत्तर हमारा उत्तर, क्योंकि अभी हम सिर्फ आयोग के उत्तर पर बात करेंगे और उत्तर को मिलाते हुए काम करेंगे। चलिए एक सेकेंड, इसमें जो है ना वही तो कहा ना कि डिफरेंसेस जो है, इसको डिफरेंस सात सौ अठासी हो रहा है जोड़ने पर, अंठानवे नहीं सात सौ अठासी, बहुत अच्छा। चलिए अगले सवाल को देखेंगे। अगला सवाल जो आपसे पूछा गया फिर इसमें ये जो प्रश्न सिक्सटी सेवन है, भारत का एक राष्ट्रपति कितने बार, तो जब तक वो अपना पद पर, मतलब जब तक वो धरती पर है ना, वो तब तक जीवित है तब तक वो चुनाव लड़ सकता है, कोई इसमें इशू नहीं होगा, तब तक वो चुनाव लड़ सकता है कि भारत का राष्ट्रपति कितने बार चुनाव लड़ेगा, तो जब तक वो धरती पर है तब तक चुनाव लड़ सकता है। भंडारी समिति का क्या किससे संबंध है, सवाल सीधा पूछा कि भंडारी समिति का संबंध किससे है, तो भाई सीधी सी बात है, भंडारी की बात करता है तो इसमें ऑप्शन दिया है अप्रत्यक्ष कराधान की, ठीक है, कृषि ऋण की, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की पुनर्संरचना की। तो इन सारी चीज़ों पर जब हम बात करते हैं तो आयोग का उत्तर जो है भंडारी समिति के समक्ष में जो आंसर दिया गया है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर कितना है फिफ्टी वन का, जी हाँ। तो यहाँ पर जो ऑप्शन है भंडारी समिति का, तो वो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की पुनर्संरचना से रिलेटेड करता है, ठीक है, किससे, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की पुनर्संरचना से रिलेट कर रहा है। अगले सवाल पे बात करते हैं राष्ट्रीय पेंशन योजना, इस पे बहुत ज्यादा सवाल था। ये प्रश्न जो है, ये सवाल ये आपके डाउट में है, घेरे में है। हालांकि आयोग का उत्तर जो है बावन नंबर प्रश्नों का जो उत्तर है आयोग ने इसे डी माना है। एनपीएस को पेंशन फंड नियामक और विकास परिषद द्वारा नियमित किया जाता है, इसका उत्तर डी माना गया है, ठीक है। चलिए अगले सवाल की जब हम बात करते हैं तो अगला सवाल जो है फिर से प्रश्न जो पूछा गया इसमें देखते हैं कि आ, भारत का बजट 2022-10 की प्रक्रिया में सम्मिलित नहीं है, क्या इसमें सम्मिलित नहीं है? समावेशी विकास, संवर्धन निवेश, ये चीजें या पीएम गति शक्ति, विनिवेश, इनमें से क्या सम्मिलित नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे पूछा गया कि तिरपन में कि क्या है सम्मिलित नहीं है, तो इसमें जो कहा गया कि भाई उत, जो विनिवेश है ना, विनिवेश की बातें सम्मिलित नहीं है, अर्थात सी इसका उत्तर बनेगा। अगले प्रश्न पे चलेंगे तो अगला प्रश्न है वित्तीय वर्ष 2021-22 में भारत में जो जीएसटी टैक्स जो है जीडीपी का अनुपात क्या रहा था। देखिए एक प्रश्न आपको यहां से पूछा गया 21-22 में जो टैक्स था जीडीपी का वो क्या रहा है, ठीक है। तो इसका जो आंसर बन रहा है उसका आंसर आयोग ने दिया 11.7 प्रतिशत रहा, ग्यारह दशमलव सात प्रतिशत रहा है, इसका उत्तर आयोग ने दिया है। चलिए अगले प्रश्नों पर चलते हैं, ठीक है, अगले सवाल पर चलते हैं। तो अगला सवाल अगला सवाल कह रहा है कि वस्तु और कर सेवा से संबंधित है क्या, कि वस्तु वर्गीकरण और समूहों के आधार पर अनुसार विश्वव्यापी निर्यातों में भारत का हिस्सा 2018 में कितना प्रतिशत रहा था। निर्यात में प्रश्न पूछा गया कि कितना प्रतिशत रहा था, तो यहाँ पर जो निर्यातों में हिस्सा थे वो 1.7 परसेंट रहा था। कितना निर्यात की बात करते हैं तो 1.7 परसेंट, ये आयोग ने भी इसका उत्तर यही दिया है। चतुर्थ अग्रिम अनुमान के अनुसार 2020-21 में भारत में गेहूं का कुल उत्पादन कितना रहा, तो गेहूं का जो कुल उत्पादन रहा था उसके विषय में जो सवाल पूछा गया है तो इसमें आयोग का जो उत्तर है वो आपका डी लिया गया, यानी कि 109.5 मिलियन टन की बात कहा गया। जीवंत ग्राम कार्यक्रम जो है इसकी शुरुआत और संबंधित चीजों पर जब हम बात करते हैं जीवंत ग्राम कार्यक्रम से संबंधित में, ठीक है, तो इसमें आयोग ने क्या उत्तर दिया, तो इसने आयोग कहा कि यह उत्तरी सीमा पर सीमावर्ती गांवों के विकास के लिए है और इसका आयोग भी उत्तर ने सही दिया है, ठीक है। चलिए एक सवाल और है कि अंठावन नंबर क्वेश्चन में कि बिहार के आर्थिक सर्वेक्षण 2020 एक, ठीक है, आर्थिक सर्वेक्षण के विषय में है सवाल। देखिए तो ये प्रश्न कहीं ना कहीं डाउट में था, हालांकि इस प्रश्न का उत्तर बिल्कुल सही है कि बिहार में प्राथमिक क्षेत्र में 2.8 परसेंट प्रतिशत का वृद्धि हुआ था, ये सीधा आंसर था, ठीक है ना, ये बिल्कुल आंसर सही था और अंठावन का आयोग ने भी आंसर यही दिया है, ठीक है, और उत्तर ये बिल्कुल सही है। अगले सवाल पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। सिर्फ प्रश्न को देख रहे हैं तो देखिए कि इतना समय लग रहा है, अगर मैं इसको डिस्क्राइब करूंगा तो बहुत ज़्यादा समय लगेगा, सिर्फ प्रश्न दिखाने के लिए मैं आपको आज आया हूँ। शहरीकरण के बढ़ते क्रम में जो आंसर दिया गया आयोग के द्वारा, तो नालंदा, मुंगेर और पटना की बात कहा गया। वित्तीय वर्ष 2022-23 के राजकोषीय घाटा में बिहार के जीएसडीपी का होने का कितना प्रतिशत कहा गया है, अगर इस सवाल को देखा जाए क्वेश्चन नंबर 60 में, तो आयोग ने कहा कि भाई जो बिहार की बात है 3.47% को रखा गया है। इकसठ में इकसठ का जो उत्तर दिया गया है, अगर हम बात करें तो इकसठ का उत्तर यहाँ पे कहा कि विकल्प चुनिए जो बिहार के साथ निश्चय में नहीं है, तो बोला सभी वर्गों के लिए वायुमार्ग की व्यवस्था बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल सही बात है। और यहाँ पे देखते हैं तिरसठ के प्रश्न पर कि उसने अड़सठवें के दौर के आधार पर गरीबी अनुमानों का जो कथा है, इसमें बोला कि कौन सा कथन सत्य है या कौन सा कथन असत्य है। जो सवाल है इसमें जो आयोग ने उत्तर दिया है उसको थोड़ा सा एक बार देखना है, क्योंकि आयोग यहाँ पर उत्तर को कुछ चेंज किया था, तो इसका उत्तर आयोग ने सी माना है, तैंतीस दशमलव तीन पाँच प्रतिशत जनसंख्या वाला। चौसठ की बात करते हैं, निम्नलिखित कौन भारत में सूक्ष्म उद्योग को आंशिक रूप से परिभाषित करता है, तो चौसठ में आयोग ने इसका उत्तर डी दिया, संयंत्र और मशीनरी या उपकरणों के बारे में आयोग ने इसका उत्तर दिया है। अगले सवाल पे देखते हैं, तो आयोग ने अगला सवाल पूछा है, जैसे कि इसमें प्रश्न जो पूछा गया कि प्रश्न है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के बारे में निम्न कौन सा गलत है, कृषि सिंचाई योजना के बारे में, तो पैंसठ नंबर प्रश्न का उत्तर बोला कि कौन गलत है, बोला कुओं का निर्माण करना। जी हाँ, अभी के डेट में कुआं का निर्माण करना ये तो पॉसिबल है ही नहीं, ठीक है। चलिए अगली बात है बारदोली सत्याग्रह का सफल नेतृत्व जानते ही हैं कि भाई बारदोली सत्याग्रह किसने किया था, तो डॉक्टर किसने था भाई, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल बारदोली सत्याग्रह, इसका भी आंसर आयोग ने बिल्कुल सही दिया होगा। विश्वास है इतने ऐसे जैसे प्रश्नों को तो आंसर में गलती नहीं हुआ होगा। छियासठ नंबर, जी हाँ सही है। उन्नीस सौ छियालीस में भारत भेजे गए कैबिनेट मिशन का सदस्य कौन नहीं था, मैकडोनाल्ड या अलेक्जेंडर लॉरेंस या क्रिप्स। तो भैया स्टेफर्ड यहाँ पे मैकडोनाल्ड जो हैं, यहाँ से जो सवाल पूछा गया कि कौन नहीं है, तो तीन व्यक्ति तो हैं, अलेक्जेंडर हैं, ठीक है, पैंथिक लॉरेंस हैं, ये बात तो ठीक है, मैकडोनाल्ड भी हैं, तो बचा कौन, तो बचा तो आयोग के अनुसार और हमारे अनुसार बिल्कुल आंसर सही है कि मैकडोनाल्ड जो है, ये सही मैकडोनाल्ड ये क्या थे, तो गोलमेल सम्मेलन में डोनाल्ड साहब थे, तो वहां पर बात करेंगे। गांधी इरविन समझौता, तीन इरविन समझौता हुआ था, तो उसमें हम बात करेंगे जो 1931 वाला है ना, गांधी इरविन समझौता, ये 5 मार्च 1931 करके था, तो ये 1931 वाली बिल्कुल कहानी सही है। बाकी अगर और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने सन पूर्ण स्वाधीनता, तो उन्नीस सौ उनतीस का लाहौर अधिवेशन जो है पूर्ण स्वाधीनता की बात करता है, बिल्कुल आंसर सही है। नेक्स्ट देखते हैं प्रश्नों को।
अगला सवाल देखिएगा, अगला सवाल यहाँ से क्या कह रहा है, सुभाष चंद्र बोस ने निकोबार द्वीप का नाम दिया था। ये तो अभी करंट का क्वेश्चन था और बहुत ही आसान सा प्रश्न था कि किसको दिया है, तो सुभाष चंद्र का स्वराज द्वीप जो है इसका आंसर बिल्कुल सही है। ये करंट का पूछा गया था ना, बलिदान शहीद द्वीप स्वराज द्वीप दिया गया था। फरवरी 1922 से पुलिस चौकी में आग लगाने की घटना से चौरा चौरी किस स्थान पर हुआ था? तो भाई चौरा चौरी कहाँ है, तो कहाँ पर है, तो ये सवाल तो बिल्कुल होना ही चाहिए कि भाई उत्तर प्रदेश का, ठीक है ना, गोरखपुर के आसपास चौरा चौरी की बात कहा गया था, ठीक है। खुदीराम बोस ने किस स्थान पर किंग्सफोर्ड की हत्या की थी? तो यहाँ पर कहेंगे बम जो फोड़े थे वो मुजफ्फरपुर में फोड़े थे और वहां पर लेडीज जो मर गई थी वो तो हालांकि मरा नहीं था, ठीक है ना, बच्ची और उसकी पत्नी वगैरह घायल मर गई थी, ये सवाल है। आजाद दस्ता का ये सवाल पूछा गया है। चलिए भैया, आजाद दस्ता के बारे में पूछा गया तो आजाद दस्ता बिहार में किस आंदोलन के दौरान सक्रिय रहा था? चंपारण असहयोग या किसके दौरान सक्रिय रहा था? इस तरह के सवाल भी आयोग के द्वारा पूछा गया था। हम सभी जानते हैं 1942 का जो भारत छोड़ो आंदोलन है इसमें आजाद दस्ता का बहुत बड़ा योगदान रहा था। अगला है 1946 की बात करते हैं, देखिएगा नेक्स्ट प्रश्न की ओर। सिर्फ प्रश्न को अगर हम कर रहे हैं तो इतना समय लग रहा है, अगर डिस्क्राइब किया जाए तो देखिए कितना समय लग जाएगा। 1946 में अगर अंतरिम सरकार मंत्रिमंडल का विभाग किसे सौंपा गया था? अंतरिम सरकार मंत्रिमंडल का विभाग जो सौंपा गया था जगजीवन राम को सौंपा गया था आयोग के अकॉर्डिंग। किस त्यौहार के अवसर पर जयप्रकाश नारायण हजारीबाग जेल से भागे? तो भाई दीपावली थे या दशहरा थी, होली थी, बैसाखी थी या कौन सा? तो हम सभी लोग जानते हैं कि इसमें तो पचहत्तर का आंसर सर दीपावली का त्यौहार था, उसी दिन ये भागे थे दीपावली के त्यौहार में। राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा का कब चुने गए थे? हम जानते हैं कि भैया ये जो चुने गए थे ना, ये इनमें से हमको पता है कि दिसंबर में 11 दिसंबर और 9 दिसंबर जो बैठक की कहानी है इसमें तो हम जानते हैं दिसंबर 1946 की कहानी कहेंगे, यानी कि तीसरा आंसर इसमें सही होगा। बाकी और देखिएगा, सरदार उधम सिंह को किसने मारा? तो माइकल ओ डायर को मारा था, जनरल डायर को नहीं, जबकि माइकल ओ डायर को मारा गया था। ये बात बिल्कुल है। बंगाल विभाजन के विषय में विभाजन हमारे ऊपर हमारे ऊपर एक बम की तरह गिरा है, इस बात की पुष्टि या कहने वाले जो व्यक्ति थे उनका नाम पूछा गया है, तो इस बात को किसने कहा है? तो इस बात को जो कहने वाले व्यक्ति थे उनका नाम था सुरेंद्रनाथ बनर्जी, ठीक है। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? ऑप्शन है ग्वालियर, झांसी, लखनऊ। तो हम सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पर जो उत्तर होगा 78 का वहाँ पर कहाँ हुआ था? ग्वालियर में, बिल्कुल उत्तर सही है। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक जो सवाल था ये सवाल का उत्तर ये रहा। आयोग के द्वारा दिया सीमांत गांधी, खान अब्दुल गफ्फार खान, हम सभी लोग जानते हैं खान अब्दुल गफ्फार खान जो था वो सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता था। अगला पार्ट यहाँ पे सवाल देखते हैं, मैथ्स के रिलेटेड कुछ क्वेश्चन हैं, तो मैथ का रिलेटेड क्वेश्चन जो है यहाँ पे सवाल पूछा गया था, ठीक है, कि एक घड़ी सुबह दस बजे। तो चलो मैथ्स का सीधा मैं आंसर बताता जाता हूँ। क्वेश्चन नंबर कितना है, 81 से लेके चलते हैं। 81 का ए बिल्कुल सही है, पूर्वाह्न दस मिनट अड़तालीस मिनट का था, बहुत अच्छा। अगला सवाल जो पूछा गया पाँच और छः के बीच में घड़ी का समय वाला, तो इसका उत्तर आया था ये बाय वाला तीन बटे सत्रह का पाँच बज के सत्ताईस तीन, बहुत अच्छा, बी होना चाहिए, बिरासी का बी, हाँ जी सही है। तीसरी बात करते हैं, अगला सवाल फिर इस पर कौन दिया गया था, तीन तीन सवाल के देख के दो दो सवाल ही था इधर। चलिए अगला है कि अनिल और सुमन मिलकर बारह दिन में काम करते हैं, तो इसका आंसर क्या दिया हुआ है, तो तिरासी का जो उत्तर है, तिरासी का आंसर आपको इसमें दिया गया है, तिरासी का 83 की बात करते हैं तो सी है, यानी कि तीस दिन। पचासी का जो उत्तर था, पचास, चौरासी अब लेके चलिए, चौरासी का उत्तर पाँच है, ठीक है, चौरासी वाला ये मैथ्स आप देख लीजिएगा सभी लोग एक बार कैसे मैथ्स जो होते हैं। अगला सवाल है दो प्राकृतिक संख्याओं वाला, पचासी का जो उत्तर है, पचासी का उत्तर सी है, साठ और चालीस आया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मैथ्स है एक और पाँच के बीच में कितने विभाजित हो सकते हैं, तो छियासी का उत्तर बी है, मतलब यहाँ पे बात करेंगे तो बी यानी कि सात उत्तर आएगा। उसके बाद एक प्रश्न आपसे रेशियो से पूछा गया, यानी कि 28 किलो इसका आंसर दिया है। अठासी नंबर की प्रश्न की आंसर की बात करें 88 का, चलिए तो जो आंसर आयोग के द्वारा दिया गया बस हम उसी पर आपको बता रहे हैं, ठीक है ना। 88 नंबर क्वेश्चन का जो उत्तर दिया गया है वो एक बार थोड़ा सा समय दीजिए, क्योंकि अलग अलग जगह उत्तर इन्होंने दिया है। जब इन्होंने 88 का बात किया है तो हमारा तो हम आंसर बना लेंगे, लेकिन यहाँ इनका आंसर अभी बहुत ज़रूरी है कि इन्होंने क्या कहा है, जिससे पता चल जाएगा कि क्या उत्तर सही थे क्या उत्तर गलत था। हाँ जी, 88 का बी इन्होंने माना है 240 प्रति, बिल्कुल ये आंसर सही है। और 89 का उत्तर बावन सेंटीमीटर, ये भी बात बिल्कुल सही है। 90 का जो उत्तर दिया गया, 90 की बात कर लें, ठीक है, 90 का उत्तर बी दिया गया है, यानी 12 सेकेंड इनका उत्तर निकल के आया है, ठीक है। अगला सवाल लेके चलते हैं, आवधिक कांच में किस प्रकार का लेंस का प्रयोग होता है, तो यहाँ आवर्धित लेंस की बात किया गया। चलिए तो यहाँ से सारा कुछ एकदम अच्छे तरीके से देखें तो एक एक करके चीज़ों को इन्होंने बताया, लेकिन बखूबी। तो हम कहते हैं भाई कि यहाँ पर जब आवधिक है तो आपका उत्तल दर्पण की बात किया गया है, चुंबकत्व अनुचुंबकत्व की बात कहा गया है तो यहाँ पर तो पारा होना चाहिए, तो यहाँ पर इन्होंने क्या है चुंबकत्व अनुचुंबकत्व, हाँ जी सही बात है, प्लेटिनम की बात सही है। यहाँ पे कहा ना, परमाणु के नाभिक में कौन मूलकण है, तो नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कहानी बिल्कुल सही है। जिस धातु अंतर धातु मिश्रित अवस्था में पाई जाती है उसे क्या कहा जाता है, तो इन्होंने इसका जो उत्तर है चौरानवे का, इन्होंने इसे परगलन कहा, बिल्कुल आंसर। अगला है निम्न कौन पीतल के घटक है, पिताजी लोहा और जस्ता नहीं, तांबा और जस्ता कहाँ है, तांबा जस्ता यानी कि डी उत्तर। अनबुझा सी ए ओ यानी कि चूना की बात करें तो सी ए ओ बिल्कुल सही है, लोहे में जंग लगता है तो उन्होंने जंग लगता है तो लोहा का जंग बढ़ता है। देखो ये जो सवाल है ना ये डाउट वाला सवाल है, यही साइंस का सवाल डाउट पर है, और इसका उत्तर आयोग ने क्या कहा है इसको थोड़ा सा समझने लायक सवाल है ये। आयोग ने इसका उत्तर दिया जंग लगने वाले में संतानवे का आयोग ने कहा कि यह लंबे समय तक बढ़ता ही रहता है, कि भाई लंबे समय तक कब तक बढ़ेगा, जंग लगेगा पहले बढ़ेगा लेकिन फिर घटेगा, ये हमारे अकॉर्डिंग उत्तर होना चाहिए, लेकिन आयोग का उत्तर दिया है डी, ध्यान रखिएगा। यही सब प्रश्न जो है ना अभी बहुत सारे मार्क्स घटाए हैं, ठीक है। ये कहाँ का मतलब है, मतलब कब तक जंग लगेगा तो एकदम बढ़ता चला जाएगा, ऐसे कैसे होगा, जो जंग रस्ट की क्रियाएं हैं उसमें बढ़ती कैसे चली जाएगी, इसके पीछे कुछ न कुछ होना चाहिए। चलिए निम्न में से कौन श्वेत धातु है, तो हम सभी लोग जानते हैं प्लेटिनम, लेकिन आयोग का उत्तर हो सकता है कि कुछ उन्होंने अलग दिया, आयोग ने इसे ई ऑप्शन माना है। देखिए दूसरा डाउट यहीं से निकल के आया कि ई ऑप्शन के साथ आयोग गया है, ठीक है।
उत्कृष्ट धातुओं के संबंध में आयोग ने जब उत्तर दिया, थोड़ा सा जल्दी जल्दी मैं उत्तर दे दूंगा। आंसर डी केवल डी दिया है, एक सौ, एक सौ नंबर प्रश्नों का उत्तर में आंसर ने आयोग केवल बी दिया है। 101 बायोगैस के विषय में की अगर बात करें तो इसका आंसर जो है बायोगैस जो है इसके विषय में आयोग, क्योंकि अपना उत्तर तो मैं दे दूं लेकिन आयोग का उत्तर आज देना बहुत जरूरी है, इसको डी माना है, मीथेन की बात है। परागकण की सुपरिभाषा क्या कहा गया, 105 की बात कर ले तो 105 का उत्तर डी दिया है परागकण और परागकोश के विषय में। कवक पौधे में नहीं होता है भाई, तो 104 में इन्होंने कहा कि पर्णहरित बिल्कुल भी नहीं होता। लवण युक्त की बात करते हैं तो लवण मृदुभिद होता है, तो आंसर सी इसका 103 का बिल्कुल सही है। अगर हम बात करते हैं कौन रसायन के पटाखा फूटने में लाल रंग, तो लाल रंग हम जानते हैं कि भाई स्ट्रांसियम की बात है, लाल रंग की बात 102 का उत्तर होगा ही होगा, ठीक है ना। चलिए ये पॉइंट हो चुका है। पौधे अपना पोषक तत्व मुख्यतः किससे प्राप्त करते हैं, तो मृदा से प्राप्त करते हैं, ठीक है। पाइन वगैरह ये जो है क्या है हमारा 107, तो अनावृत बीजी हम लोग जानते ही हैं, बिल्कुल आंसर सही है। निम्न जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है, तो यहाँ पर जो बोला कि सुमेलित नहीं है तो भाई यहाँ पर मलेरिया क्लोरोक्यूविनॉन की बात कहा कि सुमेल सॉरी सुमेलित सही है इसने, तो सही है। अगला लाल रक्त कणिका जंतु है, तो कौन सा जो है लाल रक्त कणिका जंतु है, तो यहाँ पे ऑप्शन जो है केचुआ है, बोला कि जंतु विहीन है क्योंकि नहीं है तो केचुआ इसका नहीं होगा। कार्बोहाइड्रेट का अपघटन से क्या चीज बनता है, 110 में हम कहा गया कि इसमें भाई ग्लूकोज का निर्माण होगा। अधिकतर एंजाइम क्या होते हैं, तो एंजाइम अधिकतर भैया प्रोटीन के बने होते हैं, बिल्कुल सही है। चिकित्सा पहली बार टीकाकरण की शुरुआत किसने की थी, तो 112 की बात करें तो सबसे पहली बार टीकाकरण एडवर्ड जेनर ने इसका उत्तर दिया गया है। वॉशिंग मशीन कार्यकारी सिद्धांत हम जानते हैं अपकेंद्रण होता है, प्रकाश की गति को निम्नलिखित न्यूनतम होगा, तो कहेंगे प्रकाश की गति न्यूनतम जो होगा कांच में क्या है न्यूनतम होगा। सदिश राशि नहीं है भैया, तो सदिश राशि नहीं है, कौन नहीं है, तो यहाँ पर दिया क्या कि गति जो है सदिश नहीं होगा। धरती के घूमने पर बढ़ा दी जाए तो भूखंड के अलावा ये सब जो प्रश्न ये कुछ आसान थे, साइंस के सवाल जो थे कुछ आसान थे, क्या होगा कि घट जाएगा, ठीक है। गति का सर्वप्रथम किसने दिया, तो इसका उत्तर देखो ये भी बहुत सारे लोगों का कंफ्यूजन में आंसर रहा था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 117 की बात कर ले तो यहाँ पे आंसर इन्होंने गैलीलियो माना है कि सर्वप्रथम गति के नियम को गैलीलियो साहब ने दिया था। समान ताप और दाब की बात करता है तो 118 का आंसर एवोगाड्रो का नियम बिल्कुल है। जब इसमें कांस्टेंट की बात किया, अपेक्षा अपेक्षता का सिद्धांत या सापेक्षता का सिद्धांत 119 का तो सब जानते हैं क्या होगा, तो अल्बर्ट आइंस्टीन ने सापेक्षता का सिद्धांत दिया था। संवाहक के क्रम में तो कौन सा इफेक्ट, तो यहाँ सीवेक इफेक्ट और एक इसमें होना चाहिए, तो इन्होंने क्या माना है, तो इन्होंने माना है थॉमसन इफेक्ट करके दिया है। चलो भाई थॉमसन इफेक्ट, देखो ये भी डाउट वाले प्रश्न थे, तीन चार सवाल तो सिर्फ साइंस से निकल के आ गए जो डाउट थे। टी ट्वेंटी की बात करते हैं, करंट में 121 नंबर प्रश्न जो आपको दिया गया, ठीक है, 121 का उत्तर डी है, विराट कोहली कहा गया 3000 में, ठीक है। 122 की बात करते हैं तो 122 का भी हर घर दस्तक अभियान डी है। 30 जून के बाद महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं, तो नए एकनाथ शिंदे बने हैं, बिल्कुल सही है। बाकी लेके चलते हैं 75 हर घर तिरंगा, ये सब जो था किसका था, केंद्र सरकार का था, किसका था भाई, केंद्र सरकार की थी, नीति आयोग का नहीं है। एक की चीजें क्लियर है। और केंद्र की नई शिक्षा लागू करने प्रक्रिया वाला, ये देखो क्वेश्चन जो था ना, केंद्र की शिक्षा वाला लागू करने वाला 125 का उत्तर इन्होंने माना है डी उत्तराखंड, ठीक है, जबकि हम लोग जानते हैं कि इसमें और भी था राज्य उसने सबसे पहले लागू भी किया था। राज्यपाल को मिलाने के लिए राजस्थान वगैरह ये सब जो है, राज्यपाल का उत्तर इन्होंने 126 का डी दिया है, मतलब केवल एक और दो की बात इन्होंने कहा था। अगला प्रश्न चलिए 127 का उत्तर लेके चलते हैं तो 127 में सांख्यिकी और ये मंत्रालय एमओएसपी। 128 की बात करें जो एलावेनिल क्लोनिक श्रेया अग्रवाल और रमिता किस खेल से संबंधित हैं, तो इसनो इसने कहा तलवारबाजी से, शायद 128 नहीं निशानेबाजी से ये सम्मिलित हैं। हाल ही में अल्पसंख्यक मामले का मंत्रालय का प्रभार किसे सौंपा गया, तो एक में हम सभी जानते हैं कि स्मृति ईरानी को सौंपा गया है। पंद्रहवें राष्ट्रपति चुनाव में गठबंधन के उम्मीदवार कौन थे, तो पंद्रहवें गठबंधन में कौन थे, तो यशवंत सिन्हा जी थे गठबंधन के उम्मीदवार। बहुत अच्छा, इसका भी आंसर दिया था। टूम ऑफ सैंड हम सभी लोग जानते हैं, अभी जस्ट आया था, गीतांजलि श्री का था। टूम ऑफ सैंड की बात करते हैं। बिहार से किसे 2022 में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया गया था, तो ये आंसर जो होगा वो दीप श्रेष्ठ को दिया गया था, ये उत्तर दिया गया है। बिहार के आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार बिहार वर्तमान में शहरीकरण का स्तर क्या है, शहरीकरण का स्तर जो है 133 नंबर का प्रश्न है, इसमें आंसर बी लगाया गया है। और 134 की बात करते हैं तो बिहार में खादी ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है, तो इसका आंसर मनोज तिवारी को बनाया गया है। 135 की बात करते हैं तो सीतामढ़ी होगा। बिहार में ऑपरेशन प्रहार किससे था, तो भाई इसमें क्या था, तो ऑपरेशन प्रहार की बात है तो धूम्रपान से, शराबबंदी से 137 का शराबबंदी होगा। 136 की बात कर लें तो इसमें कौन कौन मिले थे, फागू चौहान वगैरह हमारे क्या थे, राज्यपाल थे। यहाँ से मिला दीजिए एक का चार जिसमें होगा आंसर आपका अब बन रहा है ये। बिहार के मुख्यमंत्री कौन है, नीतीश कुमार जी को मिला लीजिए, सी का एक इसमें है, सी का एक इसमें, मतलब ये दोनों में ऑप्शन में काम बनेगा। तो 136 की बात करते हैं तो आंसर इसमें बी दिया गया है। चलिए 138 की बात करते हैं भाई साहब, तो 138 में आंसर डी है स्वर्ण पदक के लिए। एक में भारत का बर्ड रिंगिंग स्टेशन कहाँ खोला जाएगा, तो एक का आंसर डी है कि भागलपुर में खोला जाएगा। गिद्ध संरक्षण परियोजना 140 के लिए, ये भी कहाँ, वाल्मीकि नगर टाइगर रिजर्व में। सुनंदनी कार्यक्रम की बात करें तो 141 में आंसर डी होगा, ठीक है, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता। जुलाई 100 मतलब 142वें नंबर के प्रश्नों पर चलते हैं अब सीधा सा देखते हैं 142 नंबर के प्रश्नों का जो जवाब है वो कहाँ दिया गया है और क्या क्या दिया गया है। चलिए 142 का आंसर ए दिया है जापान को। 143 का आंसर लेके चलिए, 143 का आंसर हिंदी दिया गया है कि चलो भाई संयुक्त राष्ट्र भाषा में। यूक्रेन में रूस सैन्य अभ्यासों को लेकर 144 का उत्तर डी दिया गया, अब्दुल शाहिद होगा, ठीक है। और 145 फरवरी में युद्ध प्रभावित यूक्रेन भारतीयों को लाने के लिए कौन सा हुआ था, तो ऑपरेशन गंगा हुआ था, ये सबको जानते हैं। हाल ही में चीन ने संवेदन ये जो वन्य जीव अभ्यारण्य के आसपास की बातें थी 146 का, तो वो भूटान से रिलेटेड था आयोग का आंसर। 123 की बात करते हैं तो 123 सॉरी एक में 2000 जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी के लिए भारत के किस राज्य और केंद्रशासित प्रदेश को दिया गया था, तो सबसे पहले जम्मू कश्मीर को था, उसके बाद दूसरा दिया है, लेकिन आपने दिल्ली यहाँ पे आयोग मानी है उत्तर, तो आयोग के अनुसार देखिए। और 148 का आयोग ने माना है कि भाई ए होगा केवल दो और तीन, एक में हाल ही में किस संयुक्त अमीरात का फीफा एफटीए पर हस्ताक्षर किया, तो एक सौ उनचास एफटीए पर हस्ताक्षर इजराइल ने किया था। और आर्कटिक जो 150वीं क्वेश्चन है, जलवायु की निगरानी के लिए किसने अपना पहला आर्कटिक एम लॉन्च किया, तो इसको लॉन्च करने वाला जो था वो भैया रूस था। यानी कि अगर बात करें तो 150 क्वेश्चन आपके मोटा मोटी ये आयोग के द्वारा दिया गया था, जिसको मैंने अच्छे से आपको सिर्फ आपको ये बताया कि किसका उत्तर क्या आयोग ने दिया है। बाकी आप सभी लोग जुड़े रहे, फिर मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you.